तो आज हम बनाएँगे Mango shrikhand. ये बहुत ही सिंपल है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे दही को छान लेना है पहले, मतलब कि दही का चक्का निकाल लेना है, जो हंकड़ होता है ना वो। तो जब भी हम हंकट बनाते हैं तो किसी भी इस तरीके के सॉफ्ट कपड़े में दही को डाल दें और इसे एक्स्ट्रा पानी को निकाल दें। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ 700 ग्राम दही। तो इस तरीके से सारे दही के पानी को एक बार स्क्वीज़ करके निकाल ले तो जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। तो ये पानी को आप हटा दें। फिर इस तरीके से एक बोल और एक छलनी के ऊपर इसे इस तरीके से कपड़े को ऐसे पहले कर दे थोड़ा सा अच्छे से टाइटली और फिर इसे रख दे। तो इसे हम इसके ऊपर कोई एक हेवी सा कुछ रख देंगे और इसे चार से पाँच घंटे के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे। तो इसको आप फ्रिज के अंदर डाल दें तो इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सब निकल जाएगा और पानी आप किसी भी करी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक मिक्सी जार लिया है जिसमें एक मीडियम साइज़ के पके हुए आम का पल्प निकाल ले और इसमें डाल दे। उसके बाद आधा कप हमने यहाँ पे चीनी लिया है और इसे चीनी आम को अच्छे तरीके से पीस लेना है। इसे अच्छे तरीके से पीस ले इस तरीके से। तो चार से पाँच घंटे बाद हम अपने दही को देखते हैं तो देख रहे होंगे कि कितने अच्छे तरीके से ये जो है चक्का बन के तैयार है, मतलब हंकट बन गया है हमारा। सारा पानी एक्स्ट्रा जो था वो निकल गया है और दही एकदम अच्छा बन गया है, एकदम पनीर जैसा जो होता है ना वैसा बन गया है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, हाथों से अच्छे तरीके से पाँच से छः मिनट तक के लिए इसे मिक्स कर लेंगे। तो इसे ऐसे करना है कि ये एकदम हल्का और स्मूथ हो जाए। तो इस दही को पूरे चार से पाँच मिनट इस तरीके से फेंटने के बाद ये बिल्कुल मक्खन जैसा हो जाएगा, सॉफ्ट और एकदम हल्का। तो उसके बाद हमने जो पीस के तैयार किया था आम और चीनी, उसको डाल देंगे और इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो इसको भी चार से पाँच मिनट तक आप किसी विस्कर से लेके या किसी भी स्पून से अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। अगर आपको पसंद हो तो यहाँ पे इलायची पाउडर थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, इससे टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो बस ये बन के तैयार है, इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे अच्छे तरीके से। तो बस इसे हम एक से दो बार अच्छे से टैप कर देंगे ताकि ये सेट हो जाए और इसे कवर करके हम दो घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रख देंगे सेट होने के लिए। तो आप देख रहे होंगे दो घंटे बाद जो है ये Mango shrikhand बहुत अच्छे तरीके से सेट हो चुका है, चिल्ड है। आप इसे सर्व करें, ये बहुत ही Tasty बनती है। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं, बाय बाय।